जय हिंद सभी को। तो आज हम पूरा प्रयास करेंगे कि फाइनल मेरिट किस प्रकार से बनता है, उसका क्या खेल है, उसका पूरा खेल, चाहे Naxal district area, border district area, general district area का किस प्रकार से फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार किया जाता है, इसके बारे में हम आपके साथ कुछ चर्चा करना चाहते हैं। तो आज हम ये सब बात क्लियर कर देंगे और ये भी आपको बताएंगे कि पोस्ट प्रेफरेंस का आखिर मुद्दा क्या है, क्यों, क्या कारण है जो कि नक्सल डिस्ट्रिक्ट वाले जनरल में क्वालिफाई कर जाते हैं, कोई ओबीसी का लड़का है वो जनरल में फाइट कर रहा है, एससी एसटी वाला जनरल में फाइट कब कर सकता है, ये सब बात हम अभी क्लियर कर देंगे दो मिनट में, ठीक है। तो बहुत सब बात है जो आप लोग से करना चाहते हैं। अब देखिए समय भी नहीं बचा है, एक महीना से भी कम समय है, आप लोग का मेरिट लिस्ट आ जाएगा। तब तक अच्छे से रहिए, स्वस्थ रहिए, टेंशन मत लीजिए। हम बार बार बता रहे हैं कि ये भर्ती प्रक्रिया 2015 वाला नहीं है जो कि कोई रेशियो मेंटेन नहीं, लास्ट में फाइनल मेरिट निकाल दे, वैसा नहीं है। एक एक कदम फूक फूक कर रखा जा रहा है। आप देखिएगा कि किस प्रकार से 100 गुना से 10 गुना, 10 गुना से 3 गुना और 3 गुना से 1 गुना होता है, ठीक है। हम सब बात अभी क्लियर कर देते हैं, जैसा खाली ध्यान से सुनिए। हम कुछ बात होगा जो कि कॉपी कलम ले करके चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन अभी सिर्फ आप मेरी बात को सुनिए और समझने का प्रयास कीजिए कि बात क्या है, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं। तो आप जानते हैं कि लगभग एरिया में, मतलब लगभग स्टेट में जो है एरिया होता है general district area, border district area, Naxal district area. किसी किसी में सिर्फ जनरल है, किसी में कुछ है, किसी में कुछ है, ठीक है। अब आप जानते हैं कि पर-, प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट एरिया में चार चार कैटेगरी है, जो कि नक्सल, सॉरी, प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट एरिया जो है आपका, जैसे मान लीजिए जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया हुआ, इसमें भी चार कैटेगरी हुआ ना जी, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी। उस प्रकार से नक्सल में भी होगा, बॉर्डर में भी होगा। तो मतलब बारह, बारह तो विभाग बट गया। हम जब बैठेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कॉपी कलम पे आप लोग को चर्चा करेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ सुनने और समझने का प्रयास कीजिए कि आखिर देखते होंगे आप लोग कि कुछ नक्सल का स्टूडेंट जनरल में क्वालिफाई है, कुछ ओबीसी का स्टूडेंट जनरल कैटेगरी में क्वालिफाई करके उसमें फाइट कर रहा है। आखिर इसका क्या कारण है, आखिर मेरिट किस प्रकार से तैयार होगा? तो समझिए बात को कि अगर कोई ओबीसी का लड़का है, ठीक है, कोई ओबीसी का लड़का है और उसका नंबर जनरल कैटेगरी से बहुत अधिक है और उसका एज 23 ईयर के अंदर है, तो वो जनरल कैटेगरी में फाइट कर जाएगा। बात को समझने का प्रयास कीजिएगा। वो एज अगर उसका 23 के अंदर है और उसका नंबर जनरल से अधिक है तो वो जनरल कैटेगरी में क्वालिफाई कर जाएगा। और अगर उसका नंबर अधिक है लेकिन उसका एज 23 साल से ऊपर हो रहा है तो उसको कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि वो एज का लाभ ले चुका है, अपना आरक्षण वो ले चुका है, इसलिए वो ओबीसी में ही रह जाएगा।
ये सब बहुत महीन महीन सब बात है जो कि आप लोग भी शायद जानते होंगे, और अगर नहीं जानते होंगे तो जान लीजिए। हम धीरे धीरे एक दो वीडियो और बनेगा, उसके माध्यम से टोटल किस प्रकार से किसको कौन सा फोर्स दिया जाता है वो भी हम बता देंगे, ठीक है। समय लगेगा थोड़ा सा, समय हमको भी मिलेगा तो हम सब बात क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो ये बात आप समझे कि नहीं कि अगर कोई अपना उम्र का लाभ लेना चाहता है तो वो अपने कैटेगरी में क्वालिफाई करेगा, ठीक है, वो जनरल कैटेगरी में नहीं जा सकता है। हाँ, जनरल में तभी जा सकता है जब उसका एज, जो उसका एज है वो जनरल का एज तक ही रहे, उसका नंबर मैक्सिमम रहे, ठीक है। अब ये बात समझने का प्रयास कीजिए कि पोस्ट प्रेफरेंस से, पोस्ट प्रेफरेंस से किसी का जो है नक्सल डिस्ट्रिक्ट एरिया से जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया में दे दिया गया। अब मान लेते हैं जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया, देखिए ये सब बात हमको कॉपी कलम में लिखना होगा तब आप लोग समझिएगा। हालांकि अभी हम बैठे-बैठे सिर्फ अपने माइंड से सब कुछ आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं, हमको समय मिलेगा होगा तो कुछ देर के बाद भी हम एक वीडियो जरूर बना देंगे आप लोग के लिए। टोटल जितना बात बोले सबको हम कॉपी कलम पे क्लियर कर देंगे, आप लोग के माइंड में अच्छा से घुस जाएगा। और जो भी बहकाता है वो आपको, उसको आप मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं कि हाँ वैसा कुछ नहीं होता है, फाइनल मेरिट इसी प्रकार से बनाया जाता है। अब क्वालिफाई क्यों है, मान लीजिए कि जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया वाले लड़का का, जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया में जनरल कैटेगरी का मान लीजिए सीआरपीएफ के लिए उसका मेरिट मान लीजिए कि 80 नंबर जाता है, मान लेते हैं, मानने वाली बात है, 80 नंबर तो जाएगा ही नहीं, मान लीजिए 80 नंबर जाता सीआरपीएफ के लिए उसका, ठीक है। और वही नक्सल डिस्ट्रिक्ट वाले लड़का का फर्स्ट प्रेफरेंस अगर फर्स्ट प्रेफरेंस अगर सीआरपीएफ है, ठीक है, अधिक नंबर है, तो उसको जो है कितना अधिक रहना चाहिए जिसमें वहाँ ऊपर में मेरिट बने तब उसका उतना अधिक रहना चाहिए, तब उसको वहाँ पे क्वालिफाई कर देगा। अगर नक्सल डिस्ट्रिक्ट एरिया वाले स्टूडेंट का सीआरपीएफ अगर उसी में उतने नंबर में मिलेगा तो उसको वहीं पे रखेगा, ठीक है। इस बार पोस्ट प्रेफरेंस को कुछ विशेष वैल्यू दिया जा रहा है और हर बार रहता है, ठीक है, हर बार रहता है। मान लीजिए देखिए ऐसे आप लोग को बोलेंगे तो आप लोग हवा में उड़ा दीजिएगा, नहीं समझिएगा बात को, समझे। तो हमको जो है कॉपी कलम लेके बैठने पड़ेगा तो आप लोग समझिएगा कि कैसे चेंज होता है, ठीक है। अब कहीं एससी कैटेगरी में अधिक है कंपटीशन, एसटी में कम है, कहीं उसके विपरीत है, कहीं जाके देख लीजिए ओबीसी में बहुत है, कहीं जनरल में कम है, ठीक है। तो, तो एक रेशियो मेंटेन करने का प्रयास किया गया है जो कि आपको फाइनल कटअप के समय में पता लग जाएगा। अब थोड़ा सा हम घटना एक तो और बताते हैं आपको।
कि हम जो बोल रहे थे कि 100 गुना से आप लोग 10 गुना में आए फिजिकल के समय, फिर 10 गुना से 3 गुना में आए आप लोग मेडिकल के समय, तो ये बताइए हमको 10 गुना से 3 गुना में आए और 3 गुना से 1 गुना में आना है, तो 10 से 3 अधिक डिफरेंस है कि 3 से 1 अधिक डिफरेंस है? ये चीज़ जरा सा आप माइंड में सोचिए। और जितना लड़का है ना, जितना है अधिक जो नंबर, अब हम जो कम्युनिटी में जो पोल करवा रहे हैं उसे क्या पता लगता है कि निचला पॉइंट, मतलब निचला पॉइंट कहने का मतलब कि जहां पे एडिशनल वाला कटअप गया है, एडिशनल रहे या डीएमई के लिए पहले वाला जो कटअप था वही मान के चलिए, तो उससे 1-2 नंबर के बीच में लगभग हजारों स्टूडेंट है। अब पता कीजिए, तो वही 1-2 नंबर के बीच में ही हजारों है। पहले क्या होता था कि पहले पॉइंट सिस्टम नहीं था। अगर मान लीजिए अगर 71 था, 71 पे अगर कटअप बन रहा है, फाइनल 71 पे ले जाना है अगर 71, तो 71 था, उसके बाद फिर 72 था, फिर 73 था, इस प्रकार से था। लेकिन अब क्या है, 71 पे अगर बनेगा तो पॉइंट वाला सिस्टम में पूरा दूर तक खींचेगा उसको, 5 अंक तक का, 5 दशमलव के बाद 5 अंक तक में पॉइंट है। और अपना अपना नंबर देखिएगा कितना दूर तक गया है पॉइंट में, पता लग जाएगा। ठीक है, अब आइए बात को समझिए कि डीएमई के समय और आरएमई के समय आप लोग बोल रहे हैं कितना स्टूडेंट बचा होगा, नहीं बचा होगा, कितना बाहर होगा, नहीं होगा। देखिए, हालांकि हम बात क्लियर करने के बारे में सोचे थे कि Naxal district area, border district area, general district area का कटअप किस प्रकार से बनता है, इसके पूरा जानकारी आप लोग को देने का प्रयास करेंगे। सोचे थे बैठे बैठे बता देंगे, समझे। लेकिन फिर हमको लगा कि बिना कॉपी कलम का होगा नहीं। अब जब वीडियो चालू कर दिए हैं तो इसको बनाइए देते हैं, ताकि आप लोग भी बोलते हैं कि सर वीडियो डालते रहिए। तो प्रयास करेंगे जितना दिन अभी समय बचा है लगातार अपडेट रखने का आप लोग को। ठीक है, डीएमई के समय क्या घटना था कि एब्सेंट भी था बहुत लड़का, एब्सेंट था, कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर हो गया, कुछ गलत काम में पकड़ा गया, वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाले में बोलिए स्कॉलर टाइप, ठीक है, और कोई उसमें पास हुआ और किसी को रीमेडिकल दे दिया गया। अब रीमेडिकल वाला क्या किया, बहुत लोग अप्लाई ही नहीं किया, सोचा कि नहीं होगा, बहुत बड़ा बड़ा पॉइंट है, पुराना दिमाग था जी, क्या कीजिएगा, अप्लाई नहीं किया। और बहुत लोग अप्लाई किया तो उसका रिजेक्ट हो गया, कॉलिंग बहुत कम का आया है। अगर दस हज़ार लड़का अप्लाई कर रहा था ना, दस हज़ार लड़का अगर अप्लाई कर रहा था तो उसमें छः हज़ार के लगभग कॉलिंग आ रहा था, अब पता कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद उसमें फिर रीमेडिकल का पासिंग रेशियो आप देख लिए, तो लड़का अधिक है नहीं, आप लोग को कौन डरवा रहा है, हमको समझ में नहीं आ रहा है कौन डरवा रहा है आप लोग को। जब आप लोग तीन गुना से ढाई गुना से एक गुना में आना है तो आप लोग समझ लीजिए कि दस गुना से तीन गुना आने में इतना कम नंबर बढ़ा तो अधिक डिफरेंस उतना था, उतना में इतना कम नंबर बढ़ा तो तीन से एक आने में कितना नंबर बढ़ेगा जी, पॉइंट में बढ़ना चाहिए, कहीं कहीं तो कुछ नहीं बढ़ेगा, ठीक है। अच्छा, हम नेक्स्ट वीडियो में यही सब बात क्लियर कर देंगे। अभी जो जिस बारे में हम बताने वाले थे वो हम क्लियर नहीं कर पाए, लेकिन हम नेक्स्ट वीडियो में पूरा प्रयास करेंगे, ठीक है। हम बैठते हैं अच्छा से, तब मिलेंगे, ठीक है।